MarketSathi YouTube channel में आपका स्वागत है। investing dot com के ऊपर जो सीरीज चल रहा था आज उसका पार्ट नंबर ट्वेल्व है और यही पार्ट आखिरी पार्ट है इस सीरीज का। एट नंबर का पार्ट से एट नंबर का topic how to use chart, इसको हम चर्चा कर रहे हैं। तो investing dot com के ऊपर अवेलेबल दो टाइप का चार्ट है, एक स्ट्रीमिंग चार्ट है और एक इंटरैक्टिव चार्ट है। तो इस स्ट्रीमिंग चार्ट के ऊपर हम पार्ट नंबर एट से इलेवन तक इस फोर वीडियो में डिटेल्स में चर्चा किए हैं। तो आज इस ट्वेल्व नंबर का पार्ट में हम इंटरैक्टिव चार्ट को कैसे यूज़ किया जाता है उसको देखेंगे, क्योंकि investing dot com के ऊपर दो टाइप का चार्ट अवेलेबल है तो हम इन दो टाइप का चार्ट को ही देखेंगे। तो स्ट्रीमिंग चार्ट को तो हम कवर कर चुके हैं और इंटरैक्टिव चार्ट को आज देखेंगे। तो उसके लिए चलते हैं investing dot com का वेबसाइट पे। तो investing dot com पे आने के बाद आपको इंटरैक्टिव चार्ट को ओपन करने के लिए किसी भी स्टॉक के इंडाइसेस को ओपन करना पड़ेगा। जैसे आप किसी भी स्टॉक के इंडेक्स का इंटरैक्टिव चार्ट ओपन करना चाहते हो तो उस स्टॉक का इंडाइसेस को आपको ओपन कर लेना पड़ेगा। तो उसको ओपन करने के लिए आप सर्च बॉक्स में जाके उस स्टॉक के इंडाइसेस का आप नाम लिखोगे। तो मैं सर्च बॉक्स आया तो रिसेंटली मैं निफ्टी फिफ्टी और टाटा मोटर्स को सर्च किया था, इसलिए मैंने मुझे रिसेंट में वो दिखा रहा है। तो आप अगर किसी और स्टॉक का जो भी स्टॉक आप मतलब ओपन करना चाहते हो उसका नाम आप इस पर लिखोगे। तो जैसे मेरे पास अभी रिसेंट में ओपन है तो मैं यहाँ से टाटा मोटर्स का ओपन कर लेता हूँ। फिर चार्ट में जाने के लिए आप ये चार्ट सेक्शन पे क्लिक करोगे तो इस चार्ट सेक्शन पे जैसे आप कर्सर लेके जाओगे तो आपको दो ऑप्शन दिखाई देगा, स्ट्रीमिंग चार्ट और इंटरैक्टिव चार्ट। तो आप इंटरैक्टिव चार्ट में क्लिक कर दोगे। फिर आप देखोगे यहाँ पे इंटरैक्टिव चार्ट ओपन हो चुका है। फिर इसको फुल स्क्रीन करने के लिए आपको क्लिक करना पड़ेगा यहाँ पे। अब जैसे ही यहाँ पे क्लिक करोगे तो ये पूरा फुल स्क्रीन पे आ जाएगा। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ, अब देख सकते हो ये पूरा फुल स्क्रीन हो चुका है। फिर आप यहाँ पे आओगे तो देखोगे आप मेजर से मेजर्स टू है, इसमें आप क्लिक करोगे तो जब जो मेजर मेजर सिक्योरिटी जो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो वो सिक्योरिटी आपका इस स्क्रीन पे ओपन हो जाएगा। फिर मेजर्स टू में जाओगे तो वहाँ पे आपको दिखाई देगा जो मेजर मेजर सिक्योरिटी है वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लेकिन आप अगर इस स्क्रीन पे आने के बाद अगर स्टॉक चेंज करना चाहते हो, जैसे यहाँ पे मेरे टाटा मोटर्स को ओपन किया हुआ हूँ, आप अगर चाहते हो कोई और स्टॉक ओपन कर, करना चाहते हो आप यहाँ पे आके, या कोई और इंडेक्स ओपन करना चाहते हो तो आपको इसके लिए यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा और उस स्टॉक के इंडेक्सेस का नाम आपको लिखना पड़ेगा। जैसे मैं अभी यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी लिख रहा हूँ। अब देख सकते हो यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी जो इंडेक्स है वो आ चुका है। तो आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो ये निफ्टी फिफ्टी का जो चार्ट है आपको यहाँ पे दिखाई देगा। तो फिलहाल मैं ओपन नहीं करना चाहता हूँ निफ्टी फिफ्टी का, तो मैं बाहर क्लिक कर देता हूँ। फिर नेक्स्ट जाओगे आप देखोगे चार्ट टाइप, इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे चार्ट टाइप सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे अभी यहाँ पे कैंडल स्टिक सिलेक्ट किया हुआ है, आप हॉलो कैंडल सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पे आपको हॉलो कैंडल दिखाई देगा। फिर आप यहाँ पे आओगे लाइन चार्ट सिलेक्ट करोगे तो लाइन चार्ट दिखाई देगा। तो आप अपने हिसाब से जो भी चार्ट के ऊपर आप एनालिसिस करते हैं उस चार्ट को आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। मैं फिलहाल इसको कैंडल स्टिक रख देता हूँ। फिर टाइम स्केल, यहाँ पे जाओगे तो आप टाइम चूज कर सकते हो। जैसे ये वन डे का कैंडल अभी दिखाई दे रहा है, हर एक कैंडल वन डे का है। तो आप अगर टाइम को चेंज करना चाहते हो तो यहाँ से आके टाइम को चेंज कर सकते हो, जि, जिस टाइम पे आप एनालिसिस करना चाहते हो उस टाइम सेट कर सकते हो। ये टाइम आप यहीं से भी सेट कर सकते हो।
यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, तो जिसके ऊपर आप क्लिक करोगे वो टाइम सेट हो जाएगा। जैसे फाइव आवर में मैं क्लिक किया तो ये हर एक कैंडल फाइव आवर का बन चुका है। फिर थर्टी मिनट करना चाहते हो तो आप थर्टी मिनट में ऐसे क्लिक कर सकते हो। फिर नेक्स्ट आता है स्टडीज़। इसमें आके आप अलग अलग इंडिकेटर लगा सकते हो, जैसे सिंपली मूविंग एवरेज है, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है, बॉलिंजर बैंड से। जैसे आप किसी भी एक इंडिकेटर के ऊपर क्लिक करोगे तो वो इंडिकेटर आपके चार्ट के ऊपर प्लॉट हो जाएगा। जैसे मैं सिंपली मूविंग एवरेज के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ तब देख सकते हो यहाँ पे एक सिंपली मूविंग एवरेज प्लॉट हो चुका है। यहाँ पे बाय डिफॉल्ट ये टेन डे का आ रहा है और स्ट्रीमिंग चार्ट में बाय डिफॉल्ट नाइन डे का आ रहा था और यहाँ पे ये टेन डे का आ रहा है। तो आप इसको चेंज करने के लिए ऐसा सेम जैसे स्ट्रीमिंग चार्ट में आप सेटिंग में जाके चेंज कर रहा था, इसमें भी आप सेटिंग में जाओगे और अपने हिसाब से यहाँ पे पीरियड आप चूज कर सकते हो। फिर आपको सोर्स मतलब क्लोज का चाहिए, ओपन का चाहिए, मतलब कौन सा प्राइस को लेके ये इंडिकेटर प्लॉट होगा, क्लोज को लेके ओपन के लिए यहाँ पे आप चूज कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे फिलहाल क्लोज ही चूज कर रहा हूँ। फिर इसको आप पीरियड पे चेंज कर सकते हो। टेन डे है तो मैं इसको टेन डे ही रख देता हूँ अभी। फिर स्टाइल में जाके आप इसका कलर चेंज कर सकते हो। जैसे यहाँ पे मैं ब्लैक कलर देना चाहता हूँ तो ब्लैक कलर। फिर इसका जो ये लाइन का जो विड्थ है इसको आप कम ज़्यादा कर सकते हो यहाँ से, अपने हिसाब से आप यहाँ पे चूज़ कर लोगे। फिर ये जो लाइन है इसको आपको किस तरह का रखना है, अभी लाइन दिखाई दे रहा है तो आप लाइन रखना चाहते हो लाइन रख दीजिए। हिस्टोग्राम, एरियाज, डॉट्स, आपको जिस तरह चाहिए आप ऐसे रख सकते हो। तो मैं रिकमेंड करूँगा लाइन ही। वहाँ पे भी मैं आपको बताया था स्ट्रीमिंग चार्ट में कि आप जब भी मूविंग एवरेज यूज़ करते हो तो लाइन ही रख दीजिए, क्योंकि उसको देखने में ईजी होता है। तो मैं यहाँ पे लाइन रख देता हूँ। फिर नेक्स्ट आता है पैनल। इसमें आप देख सकते हो प्राइस पैनल, न्यू पैनल और नीचे भी न्यू पैनल। तो यहाँ पे प्राइस पैनल में क्या होता है, ये जो मूविंग एवरेज अभी प्लॉट किया गया है ये प्राइस पैनल के ऊपर प्लॉट किया गया है। ये जो एरिया है, जो कैंडल बना है, इस एरिया को पूरा प्राइस पैनल बोला जाता है। तो ये मतलब प्राइस पैनल के ऊपर ही प्लॉट किया गया। अगर आप इसको मूव हेयर करोगे तो ये मूविंग एवरेज आपको एक अलग पैनल में ओपन होगा और सेपरेट दिखाई देगा। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे मूव हेयर कर दिया तो ये पूरा सेपरेट एक पैनल में ओपन हो गया प्राइस पैनल से हट के। लेकिन इसका कोई यूज ही नहीं है मूविंग एवरेज में। अगर मूविंग एवरेज अलग पैनल में ओपन होगा तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। तो आप हमेशा मूविंग एवरेज जब ओपन करते हो तो आप प्राइस पैनल में ही रख दीजिए इसको। अलग पैनल में आप आपका यूज़ होता है, ये जो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है वॉल्यूम का, ये अलग पैनल में ओपन करोगे तो आपको दिखने में इजी होगा। अभी फिलहाल तो ये प्राइस पैनल में ओपन है मूविंग एवरेज में, वो भी आपको दिखाऊंगा इस मूविंग एवरेज को कैसे अलग पैनल में ओपन किया जाता है। और स्टॉकिस्टिक है, आर एस आई है, विलियम परसेंटेज है, ये सब अलग पैनल में होगा तो आपको अच्छा से दिखाई देगा, प्राइस पैनल में आपको उतना अच्छा से दिखाई नहीं देगा। तो मूविंग एवरेज है वो प्राइस पैनल में ही आप रख दीजिए। तो यहाँ पे सब तो हो चुका है। फिर आप यहाँ पे क्लोज कर दोगे तो आपका यहाँ पे देख सकते हो, आप अपने हिसाब से यहाँ पे प्लॉट कर सकते हो। फिर स्टडीज में जाके आपको और मूविंग एवरेज चाहिए तो आप इसमें और क्लिक करके ऐसे ही सेटिंग कर सकते हो। और फिर एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज में भी ऐसे ही है, आप इस पे ऊपर क्लिक करोगे तो वो मूविंग एवरेज ओपन हो, हो जाएगा। फिर आप अपने हिसाब से आप सेटिंग करके लगा सकते हो। फिर यहाँ पे आपको सिर्फ कुछ ही इंडिकेटर दिखाई दे रहा है। आपको अगर और भी ज़्यादा इंडिकेटर चाहिए तो आप यहाँ पे इंडिकेटर पे क्लिक करोगे तो आपके पास ये विंडो ओपन होगा। यहाँ पे आपको दो सेक्शन मिलेगा, फेवरेट और इंडिकेटर्स। फेवरेट में क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको स्टडीज में जाके क्लिक करके जितना इंडिकेटर दिखाई दे रहा था उतना ही दिखाई दे रहा। मतलब आप यहाँ पे जो भी फेवरेट को चूज करके रखोगे उतना इंडिकेटर आपको स्टडीज में क्लिक करोगे तो आपका डिस्प्ले में आएगा। तो फिलहाल बाय डिफॉल्ट ये सब मूविंग एवरेज फेवरेट में सिलेक्ट किया हुआ है। आप चाहो चाहोगे तो यहाँ से आप डिलीट भी कर सकते हो और ऐड भी कर सकते हो। जैसे आपको लगता है जो एलिगेटर इंडिकेटर है ये आपको फेवरेट में नहीं चाहिए तो आप यहाँ पे एक बार क्लिक कर दोगे तो ये हट जाएगा। फिर आप स्टडीज में जाओगे, जाके आप देखोगे तो वो एलिगेटर इंडिकेटर आपको नहीं मिलेगा, ऐसा आप यहाँ पे देख सकते हो। फिर इंडिकेटर में जाके आप चाहते हो कि इस फेवरेट में आपका मेन मेन जो आप यूज़ करते हो इंडिकेटर उसको ही रखूँ ताकि आपको इजी हो जब लगाने का टाइम आएगा इंडिकेटर को, जैसे स्टडीज में जाके ही आप लगा सकते हो। तो उसके लिए आप इस इंडिकेटर में जाओगे और आपने पसंदीदा इंडिकेटर पे आप यहाँ पे फेवरेट पे क्लिक कर दोगे तो इंडिकेटर आपको फेवरेट में ऐड हो जाएगा। फिर बहुत सारे इंडिकेटर यहाँ पे इंडिकेटर में जा, जाओगे आपको बहुत सारे इंडिकेटर यहाँ पे मिलेगा। तो आपको अपने हिसाब से इंडिकेटर आप यहाँ से चूज करके आप लगा सकते हो अपने चार्ट के ऊपर। जैसे यहाँ पे ट्रेंड, तो मतलब ट्रेंड ट्रेंड को आइडेंटिफाई करने के लिए जितना भी इंडिकेटर है यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, तो आप यहाँ यहाँ से चूज कर सकते हो कौन सा इंडिकेटर आपको चाहिए। फिर ऑक्सीलेटर्स, ऑक्सीलेटर इंडिकेटर जो है यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, आप यहाँ से भी चूज करके लगा सकते हो। फिर कस्टमाइज, यहाँ पे जाओगे तो आपको दिखाएगा price close, price high, price low. ये आपके पास नया हो सकता है क्योंकि ऐसा इंडिकेटर आप किसी और चार्ट में नहीं देखे हो। इसका मतलब है जब भी आप ये प्राइस क्लोज इसके ऊपर क्लिक करोगे तो हर एक कैंडल का क्लोज प्राइस को एक कनेक्ट करते हुए एक लाइन दिखाई देगा। जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसके ऊपर क्लिक करता हूँ और ऐड कर देता हूँ, तो आप देख सकते हो यहाँ पे एक लाइन ऐड हो गया है और हर एक कैंडल का क्लोजिंग प्राइस से एक लाइन कनेक्ट होते हुए जा रहा है। तो आपको अगर ऐसा चाहिए कि आप चाहते हो कि हर एक कैंडल का क्लोज है, क्या हाई है, लो है, उसको कनेक्ट करते हुए जाए तो आप इसको सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं फिलहाल इसको डिलीट कर देता हूँ, स्टडीज इंडिकेटर कस्टमाइज। फिर ऐसे ही यहाँ पे high, low, medium, offset, open, typical, weighted, इस तरह आप अपने हिसाब से प्राइस को चूज करके वो लाइन खींच सकते हो। फिर नेक्स्ट आता है व्हील विलियम्स। यहाँ पे आपको तीन इंडिकेटर मिलेगा, जैसे alligator, awesome oscillator, gator oscillator, तो आप यहाँ से भी चूज करके लगा सकते हो। फिर वॉल्यूम में जाओगे तो आपको वॉल्यूम रिलेटेड जितना भी इंडिकेटर है यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो आप यहाँ से चूज करके किसी को भी अपना चार्ट में लगा सकते हो। मैं एक एक इंडिकेटर के बारे में डिटेल्स में नहीं बताऊंगा यहाँ पे क्योंकि ये वीडियो लंबा हो जाएगा। फिर भी मैं स्ट्रीमिंग चार्ट में दो एक इंडिकेटर के बारे में आपको डिटेल्स में बताया, आप अगर देखना चाहते हो तो वहाँ पे जाके देख सकते हो। तो मैं फिलहाल इसको क्लोज कर देता हूँ। फिर इस इंडिकेटर को भी मैं डिलीट कर देता हूँ। फिर आपको यहाँ पे वॉल्यूम का जो इंडिकेटर यहाँ पे दिखाई दे रहा है इसको चेंज करना है, तो आप इसके ऊपर क्लिक करोगे, फिर ये जो वॉल्यूम दिखाई दे रहा है इसके ऊपर से एक लाइन आपको दिखाई देगा। ये मूविंग एवरेज का लाइन है नाइन डे का। तो आप अगर इस मूविंग एवरेज को चेंज करना चाहते हो, जैसे टेन डे का करना चाहते हो तो आप टेन डे भी कर सकते हो, अपने हिसाब से यहाँ पे आके चूज कर सकते हो। फिर स्टाइल में जाओगे तो आप ये जो वॉल्यूम का कलर है आप यहाँ से अपने हिसाब से लगा सकते हो। जैसे अप वाला जो वॉल्यूम मतलब वॉल्यूम है उसका क्या कलर चाहते हो, डाउन वाला, फिर फ्लैट जो होगा उसका क्या कलर चाहते हो, फिर इसका ऑपेसिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हो अपने हिसाब से आके। फिर ये सिंपली मूविंग एवरेज का कलर क्या रहेगा, यहाँ पे जो मूविंग एवरेज दिखाई दे रहा है वॉल्यूम के ऊपर से, इसका कलर आप क्या चाहते हो, मैं यहाँ पे ब्लैक सेट कर देता हूँ। और इसका टाइप क्या रहेगा, अभी एरिया है तो इसको लाइन ऐसा सिलेक्ट करोगे तो अच्छा दिखेगा। फिर यहाँ से क्लोज कर सकते हो। और इसका पैनल चेंज करने के लिए वो भूल गया मैंने बताया बताना आपको। इसका पैनल चूज करने का पैनल में जाओगे, फिर अभी ये प्राइस पैनल में ही ओपन है। जैसे ये जो प्राइस पैनल है इसके ऊपर ही ये ओपन है। तो आप अगर चाहते हो कि इसको अलग पैनल में ओपन करना चाहते हो तो आप मूव here करोगे तो नीचे आके एक अलग पैनल में ओपन हो जाएगा। जैसे आप देख सकते हो अलग पैनल में ओपन हो चुका है। अगर आप मूव here करोगे तो ये ऊपर एक अलग पैनल में ओपन होगा। तो वॉल्यूम का जो है वो नीचे ही ठीक रहता है, दिखने में ईजी होता है, तो मैं इसको नीचे ही रख देता हूँ। फिर इसको क्लोज कर देता हूँ। फिर नेक्स्ट आता है कंपेयर। इसके ऊपर आप जाके किसी भी स्टॉक को किसी भी इंडाइसेस के साथ भी इंडाइसेस को किसी स्टॉक के साथ आप कंपेयर कर सकते हो। जैसे मैंने आपको स्ट्रीमिंग चार्ट में बहुत ही डिटेल्स में बताया था। तो इसके ऊपर आप क्लिक करोगे, फिर यहाँ पे आके कंपेयर विजार्ड में क्लिक करोगे और यहाँ पे जिसके साथ आप कंपेयर करना चाहते हो उस सिक्योरिटीज का आप नाम लिखोगे। जैसे यहाँ पे मेरा टाटा मोटर का स्टॉक ओपन है, तो मैं चाहता हूँ इस टाटा मोटर का जो स्टॉक है इसका निफ्टी के साथ क्या प्राइस रिलेशन है उसको देखना चाहता हूँ और उसको कंपेयर करना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी लिख दूंगा। अब देख सकते हो यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स आ चुका है। फिर इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा तो जो मतलब निफ्टी फिफ्टी का जो प्राइस है वो किस तरह का प्लॉट होगा इस चार्ट के ऊपर ऐसे दिखाई दे रहा है। इसमें लाइन सिलेक्ट किया हुआ है, तो आप जाके अपने हिसाब से चूज कर सकते हो। लेकिन आप स्ट्रीमिंग चार्ट में जो कंपेयर करने वाला चार्ट है उसको भी आप कैंडल स्टिक चार्ट में बदल सकते थे, लेकिन यहाँ पे इंडायरेक्ट चार्ट में आपको कोई भी कैंडल स्टिक का ऑप्शन दिया नहीं गया, तो आप यहीं से कुछ एक ऑप्शन चूज करके कंपेयर कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे लाइन चूज कर रहा हूँ और जो चार्ट प्लॉट होगा उसका क्या कलर चाहते हो यहाँ पे आप चूज कर सकते हो। उसका आ, मतलब थिकनेस कितना रहेगा यहाँ से आप चूज करके ऐड कर दोगे तो वो प्लॉट हो जाएगा। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे एन मतलब निफ्टी फिफ्टी का चार्ट प्लॉट हो चुका है। तो आप यहाँ से इसको कंपेयर कर सकते हो इसका प्राइस मूवमेंट को। इस तरह आप किसी भी चार्ट को किसी भी चार्ट से कंपेयर कर सकते हो इस कंपेयर बटन में जाके। तो मैं फिलहाल इसको निकाल रहा हूँ।
और नेक्स्ट है अबाउट, तो इसका कुछ काम नहीं है आपका एनालिसिस पे, तो मैं इसके बारे में कुछ नहीं बता रहा हूँ यहाँ पे। फिर नेक्स्ट आप जाओगे यहाँ पे ये जो सेटिंग वाला आपको आइकॉन दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो आप इस कैंडल का कलर वगैरह चेंज कर सकते हो। जैसे चार्ट टाइप, अगर यहाँ पे चार्ट टाइप अभी कैंडल है तो कैंडल दिखाई दे रहा है, चार्ट टाइप आप यहाँ से भी चेंज कर सकते हो और यहाँ से भी चेंज कर सकते हो। जैसे इसको आप क्लिक करोगे तो आपके पास अलग अलग चार्ट टाइप दिखाई देगा, तो आप जो भी चाहते हो यहाँ पे चूज कर सकते हो। फिलहाल मैं कैंडल स्टिक चूज कर रहा हूँ। फिर यहाँ पे कैंडल का कलर आप चूज कर सकते हो। जैसे यहाँ पे अप वाला जो कैंडल है उसका कलर आप क्या चाहते हो, तो मैं यहाँ से इसको चूज कर लेता हूँ इस कलर को। फिर डाउन वाला यहाँ पे रेड चूज किया हुआ है तो मैं रेड को ही चूज कर लेता हूँ। फिर बॉर्डर, मतलब ये जो कैंडल का साइड में आपको बॉर्डर दिखाई दे रहा है उसका कलर आप क्या चाहते हो, तो अप वाला जो कैंडल का बॉर्डर है वो मैं उसी कलर का ही चाहता हूँ, तो मैं उसको चूज़ कर लेता हूँ। फिर जो ये डाउन वाला कैंडल है उसका बॉर्डर आप क्या चाहते हो इससे चूज़ कर सकते हो, फिर मैं सेम कलर ही चूज़ कर लेता हूँ। फिर फ्लैट, मतलब जो कैंडल फ्लैट बनेगा उसका कलर आप क्या चाहते हो, तो मैं जो भी बाय डिफॉल्ट सेलेक्ट किया हुआ है उसको ही रख देता हूँ। फिर वीक, मतलब जो कैंडल का वीक दिखाई दे रहा है इस वीक का कलर आप क्या चाहते हो यहाँ से चूज़ कर सकते हो। जो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे ब्लैक है तो मैं ब्लैक के रख देता हूँ। तो फिर यहाँ पे प्राइस लाइन आपको दिखाई दे रहा है, तो इस प्राइस लाइन का मतलब है जो लास्ट कैंडल है उसका जो क्लोजिंग प्राइस था उस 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 क्लोजिंग प्राइस को आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है और उस प्राइस से एक लाइन आपको दिखाई दे रहा है। तो आप अगर चाहते हो इस लाइन को रखना तो आप इसको चेक करके रखिए, अगर आप इस लाइन को नहीं चाहते हो तो आप यहाँ से क्लिक करके इसको निकाल भी सकते हो। मैं फिलहाल इसको रख देता हूँ। और टाइम जोन में जाके आप टाइम जोन चूज़ कर सकते हो। तो फिलहाल ये आ, अलग टाइम जोन सेलेक्ट किया हुआ है तो मैं इसको चूज़ कर लेता हूँ। जैसे यहाँ पे बम्बई, कलकत्ता, मद्रास, न्यू दिल्ली, इसको चूज़ कर लेता हूँ। फिर इसको क्लोज कर देता हूँ। अब देख सकते हो यहाँ पे कैंडल का कलर मैं अपने हिसाब से चूज़ करके सेव कर लिया हूँ। फिर नेक्स्ट यहाँ पे आओगे तो आप इस चार्ट का एक स्क्रीनशॉट ले सकते हो। जैसे आप कुछ भी अगर ड्राइंग करके रखे हो, आपने एनालिसिस किए हो या कुछ भी इंडिकेटर लगाए हो, आप उसको किसी के साथ शेयर करना चाहते हो तो यहाँ से आप इसको स्क्रीनशॉट लेके शेयर भी कर सकते हो, या फिर अपने पास ही रखना चाहते हो फ्यूचर रेफरेंस के लिए तो आप यहाँ से स्क्रीनशॉट लेके उसको रख सकते हो। फिर ये जो बटन है फुल स्क्रीन और शॉर्ट स्क्रीन करने का, अभी तो फुल स्क्रीन है, इसके ऊपर आप एक बार क्लिक करोगे तो ये शॉर्ट स्क्रीन हो जाएगा। फिर नेक्स्ट आता है यहाँ पे ओपन सिस्टम, तो इसके ऊपर आप क्लिक करोगे, अगर आपके पास पहले से कोई चार्ट सेव किया हुआ है तो इसके ऊपर क्लिक करके आप उसको ओपन कर सकते हो। तो फिलहाल यहाँ पे कोई चार्ट सेव किया हुआ नहीं है तो आपको यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है। कोई भी चार्ट चार्ट को अगर आप सेव करना चाहते हो तो उसके लिए आपको ये साइड क्लिक करना पड़ेगा। फिर यहाँ पे आपको दो टाइप मिलेगा, एक टेम्पलेट्स एक एनालिसिस। तो आप किस टाइप पे सेव करना चाहते हो। पहला है टेम्पलेट्स, जैसे मैंने आप यहाँ पे कैंडल का कलर वगैरह चेंज किया और यहाँ पे मूविंग एवरेज को चेंज किया, तो मैं चाहता हूँ ये टेम्पलेट मेरे पास सेव हो और इस टेम्पलेट को ओपन करके मैं इसके ऊपर किसी भी चार्ट को लगा के देखना चाहता हूँ, तो मैं इसको टेम्पलेट के रूप में सेव कर दूंगा। तो फिलहाल मैं यहाँ पे लिख देता हूँ माई टेम्पलेट्स।
फिर इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा तो ये सेव हो जाएगा। फिर मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। फिर मैं जब इस चार्ट को क्लोज करके निकल जाऊंगा यहाँ से, फिर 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 मैं दोबारा यहाँ पे आऊँगा तो मेरे पास ये चार्ट ऐसा जो मैं कलर चेंज किया, यहाँ पे जो मैं वॉल्यूम चेंज किया, इस तरह का तो ओपन नहीं होगा। बाय डिफॉल्ट जो इन्वेस्ट डॉट कॉम का सेटिंग है उस तरह का ही ओपन होगा। फिर मुझे इसको ओपन करने के लिए यहाँ पे आना पड़ेगा ओपन सिस्टम, फिर टेम्पलेट्स में सिलेक्ट किया टेम्पलेट्स, फिर माई टेम्पलेट्स में क्लिक करूँगा तो फिर फिर ये ओपन होगा। तो इस तरह आप अलग अलग टेम्पलेट्स बना के रख सकते हो जिस तरह का टेम्पलेट आपको चाहिए। जैसे मैं अभी यहाँ पे कलर चूज किया अप वाला का ग्रीन और डाउन वाला का रेड, तो अपने हिसाब से आप चाहते हो कि अप वाला जो है वो ब्लैक हो और डाउन वाला जो है वो वाइट हो, इस तरह का एक और एक टेम्पलेट बना के रखना चाहते हो तो आप यहाँ पे बना सकते हो। जब भी आपको उस टेम्पलेट में काम करने का है तो उस टेम्पलेट को आप ओपन कर सकते हैं यहाँ पे आके। आप अगर किसी भी स्टॉक को अच्छी तरह से एनालिसिस करके रखे हो, उसमें ट्रेंड लाइन वगैरह ड्रॉ करके फिर उसमें आप इंडिकेटर लगा के फिर चाहते हो कि वो जो आप एनालिसिस किए हो उसको सेव करके रखो, तो उसके लिए आप यहीं पे जाओगे और एनालिसिस पे क्लिक करोगे, फिर उस स्टॉक का नाम ले लोगे। जैसे मैं टाटा मोटर्स इसी का ही नाम लिखता हूँ, टैमो लिख देता हूँ। और इसमें मैं कुछ भी अगर यहाँ पे ड्रॉ करके रखा हूँ, अभी तो फिलहाल कुछ ड्रॉ नहीं है, तो मैं अगर इसको सेव कर दूंगा तो वो ड्रॉ मेरे पास सेव हो जाएगा। तो फिर जब मैं टाटा मोटर्स को ओपन करूंगा तो वो काम मुझे दोबारा नहीं करना पड़ेगा जो मैं करके रखूंगा और सेव करूंगा। तो फिर मैं चार्ट पे आके उस एनालिसिस सेक्शन में जाके इस टाटा मोटर को ओपन करके मैं देख सकता हूँ। मैं इसे पे क्लोज कर रहा हूँ। फिर ये जो बटन है ये डिलीट सिलेक्टेड शेप, मतलब आप यहाँ पे कुछ भी शेप बना के रखोगे, यहाँ से लेके यहाँ पे बहुत सारा शेप शेप का ऑप्शन है, उस तरह का शेप बना के रखोगे तो जिस शेप को आप सिलेक्ट करोगे और यहाँ पे जाके इसको क्लिक कर दोगे तो वो शेप डिलीट हो जाएगा। फिर यहाँ पे डिलीट ऑल शेप्स, मतलब आप कुछ भी तरह का यहाँ पे शेप बना के रखो रखे हो उसको यहाँ पे आके क्लिक करोगे तो सब टाइप का शेप आपको यहाँ पे डिलीट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट आता है यहाँ पे आप देखोगे डिलीट ऑल स्टडीज, इसके ऊपर क्लिक करोगे तो जितना भी आप यहाँ पे ड्राइंग करके रखे हो या कुछ भी इंडिकेटर लगा के रखो सब कुछ डिलीट हो जाएगा। फिर ये जो डुप्लीकेट सिलेक्टेड शेप, मतलब किसी भी अगर शेप का मतलब आप ड्राइंग करके रखे हो तो उस शेप का आप डुप्लीकेट कर सकते हो। जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, इसके ऊपर आप जाओगे तो यहाँ पे मैं एक ट्रेंड लाइन खींच लेता हूँ। जैसे मैंने ये ट्रेंड लाइन खींच लिया हूँ, अब ये सिंगल है। जैसे मैं अब ऐसे इसको मूव कर रहा हूँ तो ये मूव हो रहा है, सिंगल है। इसको सिलेक्ट करते हुए आप अगर इसको डुप्लीकेट सिलेक्टेड शेप करोगे तो इसका एक डुप्लीकेट कॉपी आपके पास बन जाएगा। जैसे ये अभी सिलेक्टेड है तो मैं इसको एक बार क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे एक डुप्लीकेट बन चुका है। जैसे आप इसके ऊपर कर्सर लेके जाओगे और माउस पॉइंटर को लेके जाके यहाँ पे क्लिक करते हुए इसको साइड में घसीटोगे तो वो जो डुप्लीकेट हुआ था वो सेपरेट हो जाएगा। फिर आप इसको कहीं और पे भी यूज़ कर सकते हो। फिर इसको डिलीट करने के लिए जैसे ये शेप अभी सिलेक्टेड है तो इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो ये जो सिलेक्टेड शेप है ये डिलीट हो जाएगा। लेकिन आप चाहते हो कि ये दोनों ही डिलीट हो जाए तो आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो डिलीट ऑल शेप करोगे तो दोनों ही डिलीट हो जाएगा। फिर यहाँ पे आप देखोगे बहुत सारा टाइप का आप आ, मतलब लाइन खींच सकते हो। जैसे यहाँ पे है रे, तो आप इसको भी इस तरह खींच सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करोगे फिर अपने हिसाब से इसको एडजस्ट करके आप ड्रॉ कर सकते हो। फिर इसका कलर वगैरह चेंज करने के लिए इसके ऊपर आप क्लिक करोगे फिर ये विंडो आपके पास आएगा। फिर इसका जो भी कलर आप चाहते हो कलर दे सकते हो इस लाइन का। फिर इसका जो थिकनेस है कम ज़्यादा कर सकते हो। फिर इस जो किस टाइप का लाइन चाहिए आपको, जैसे इस पर सॉलिड है आपको डैश डैश चाहिए तो ऐसा कर सकते हो, डॉटेड चाहिए तो ऐसा कर सकते हो अपने हिसाब से। फिर एक्सटेंडेड लेफ्ट, जैसे ये जो लाइन का है ये लेफ्ट की तरह एक्सटेंडेड है, तो मैं फिर से ओपन कर लेता हूँ। ये लेफ्ट की तरह एक्सटेंड है, अगर आप चाहते हो कि राइट की तरह भी एक्सटेंड हो जाइए तो इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो ये इस तरह भी एक्सटेंडेड हो जाएगा। अगर आप चाहते हो कि दोनों तरह भी एक्सटेंडेड नहीं रहे तो आप दोनों पे ऐसे क्लिक कर सकते हो। फिलहाल मैं इसको क्लोज कर रहा हूँ और इसको डिलीट कर देता हूँ। इस तरह आप इधर वर्टिकल लाइन, हॉरिजॉन्टल लाइन ऐसा खींच सकते हो। जैसे हॉरिजॉन्टल लाइन में यहाँ पे एक लगा देता हूँ तो इस तरह आप लगा सकते हो। ये सब कैसे लगाया जाता है मैं स्ट्रीमिंग चार्ट में बताया था, तो उस चार्ट को आप देख सकते हो। यहाँ पे तो सिर्फ मैं आपको इसका कहाँ पे ये ऑप्शन है वो सब दिखा रहा हूँ, तो मैं इसको भी डिलीट कर देता हूँ। फिर नेक्स्ट आओगे यहाँ पे आप आ, मतलब ड्राइंग कर सकते हो, जैसे शेप ड्राइंग कर सकते हो। जैसे यहाँ पे रेक्टेंगल शेप है, यहाँ पे आर्क है, तो यहाँ पे रेक्टेंगल शेप को लोगे आप, फिर जहाँ पे आपको ड्राइंग करना है वहाँ पे जाके आप क्लिक करके इसको ड्राइंग कर सकते हो इस तरह का। फिर इसके ऊपर आपको कोई चेंज करना है, जैसे ये शेप बना है इसका कलर वगैरह चेंज करना है, तो इस शेप के अंदर जाके आप कहीं पे भी डबल क्लिक कर दोगे तो ये विंडो आपके पास ओपन हो जाएगा। फिर इस विंडो का जो बॉर्डर है इसका अगर आपको कुछ कलर वगैरह चेंज करना है तो आप कलर चेंज कर सकते हो, इसका वाइट कम ज़्यादा कर सकते हो। फिर इस लाइन का स्टाइल चेंज कर सकते हो। फिर बैकग्राउंड में अभी आपका कुछ कलर चाहिए दे सकते हो, जैसे ये जो रेक्टेंगल बना है इसका बैकग्राउंड में आपको कलर चाहिए तो आप इसको चेक मार्क करके इसका कलर चूज़ कर सकते हो। जैसे मैं इस कलर को चूज़ कर लेता हूँ, फिर इसका ऑपेसिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हो इस तरह का। फिर कोऑर्डिनेट्स में जाओगे तो आप यहाँ पे ये जो मैंने बनाया रेक्टेंगल, इसका आप मैनुअली भी बना सकते हो, कहाँ से कहाँ तक चाहिए, प्राइस को देके और डेट को देके। तो मैं स्ट्रीमिंग चार्ट में बताया था इसको कैसे किया जाता है मैनुअली, तो आप उसको देख सकते हो। सिर्फ ये शेप ही नहीं है, आप ये जो यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको लाइन वगैरह, ट्रेंड लाइन, इसको भी आप कर सकते थे मैनुअली, ऐसे प्राइस को देके और कैंडल का बार को साइज को देके। तो मैं फिलहाल इसको निकाल रहा हूँ। फिर यहाँ पे जाओगे तो आप यहाँ पे ए बी सी टेक्स्ट, मतलब आप कुछ टेक्स्ट लिख के रखना चाहते हो आपका चार्ट के ऊपर तो लिख सकते हो। ऐसे इसको क्लिक करोगे और जहाँ पे आप लिख के रखना चाहते हो वहाँ पे जाके एक बार क्लिक कर दोगे, ये ऑप्शन आपके पास आ जाएगा। फिर इसके ऊपर आप दोबारा क्लिक करोगे, फिर जो भी आप लिखना चाहते हो वो लिख सकते हो। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सेल। फिर आपको बैकग्राउंड में कौन सा कलर चाहिए वो आप दे सकते हो, जैसे बैकग्राउंड में इस कलर है तो आप वहाँ पे दे सकते हो कौन सा कलर चाहिए। ब्लैक हो गया, आपको अगर नहीं चाहिए तो आप हटा सकते हो। तो फिलहाल ये जो टेक्स्ट का कलर व्हाइट है इसलिए आपको दिखाई नहीं दे रहा है। फिर टेक्स्ट का कलर आप चेंज कर लोगे तो आपको दिखाई देगा। फिर टेक्स्ट का कलर को आप कम ज़्यादा करना चाहते हो साइज में तो कर सकते हो यहाँ से। फिर बोल्ड करना है, इटैलिक करना है, अपने हिसाब से यहाँ पे आके कर सकते हो। तो फिलहाल मैं क्लोज कर रहा हूँ और इसको डिलीट कर देता हूँ। फिर यहाँ पे आओगे तो आप यहाँ पे भी बहुत सारा पैटर्न आप यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हो। जैसे यहाँ पे है पिच फॉर्क से, फिर रिट्रेसमेंट है, फिबोनाची रिट्रेसमेंट, ये सब मैंने बताया था स्ट्रीमिंग चार्ट में कैसे किया जाता है। तो यहाँ पे भी मैं एक बार दिखा देता हूँ आपको। जैसे यहाँ पे फिबोनाची रिट्रेसमेंट, इसको ड्राइंग करने के लिए आप इसको सिलेक्ट करोगे, फिर जहाँ से ड्राइंग करना है वहाँ पे एक बार क्लिक करोगे। जैसे मैं इसको यहाँ से ड्राइंग करना चाहता हूँ, फिर यहाँ तक ड्राइंग करना, तो देख सकते हैं यहाँ पे फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्राइंग हो चुका है। तो यहाँ से यहाँ तक, यहाँ जो रैली हुआ था उसका कितना परसेंट रिट्रेस हुआ आपको दिखाई देगा। जैसे अभी इसका रिट्रेस हुआ फिफ्टी परसेंट रिट्रेस हुआ और वहाँ से बाउंस बैक कर रहा है। तो इस तरह आप फिबोनाची रिट्रेसमेंट भी ड्राइंग कर सकते हैं। यहाँ यहाँ पे आप आके चेक कर सकते हो कौन सा कौन सा ड्राइंग टूल्स दिया गया है, उस हिसाब से आप यहाँ पे ड्राइंग कर सकते हो। तो मैं फिलहाल इसको निकाल देता हूँ। फिर यहाँ पे आता है जूम इन, इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो ये जो चार्ट है आपके पास जूम सामने की तरफ जूम होता जाएगा। फिर यहाँ पे जूम आउट करोगे तो ये चार्ट जूम आउट होता जाएगा। इसको आप ये चार्ट के ऊपर आके आपका माउस का जो व्हील है उसको आगे पीछे करके भी आप इसको कर सकते हो। ये काम जैसे आप यहाँ पे कर सकते हो जूम इन जूम आउट, वो माउस का व्हील से भी हो जाता है। फिर ये साइड है जूम लेफ्ट, मतलब इस तरह आप क्लिक करोगे तो आपका चार्ट लेफ्ट की तरह जाता जाएगा और इस तरह क्लिक करोगे तो आपका चार्ट राइट की तरह जाएगा। ये ऑप्शन, ये जो यहाँ पे जो काम हो रहा है इस काम आप यहाँ से भी कर सकते हो। जैसे यहाँ पे आप कर्सर लेके आओगे और इसको ये साइड घसीटोगे तो लेफ्ट की तरह जाएगा, इस साइड घसीटोगे तो राइट की तरह जाएगा। फिर अगर आप चाहते हो ये जो कैंडल है यहाँ पे लास्ट कैंडल, ये कांस्टेंट रहे और ये जो इतना तक डेटा दिखाई दे रहा है और भी ज़्यादा डेटा आपका स्क्रीन पे आ जाए, उसके लिए आप यहाँ पे आओगे और ये जो साइन, ये साइन नहीं है, ये जो अभी जो साइन दिखाई दे रहा है ये साइन नहीं है, ये जो ब्लैक के पास आप लेके जाओगे तो ऐसा साइन आएगा। फिर आप माउस को क्लिक करते हुए इसको ये साइड घसीटोगे तो आप देखोगे ये जो कैंडल है लास्ट वाला कैंडल आप देख सकते हो वो कांस्टेंट है, वहीं पे है, लेकिन डेटा आपका स्क्रीन पे ऐड हो रहा है। इस तरह लेफ्ट की तरफ से आपका डेटा स्क्रीन पे ऐड हो रहा है। तो आप जितना भी डेटा चाहते हो एक बार में देखने के लिए उतना डेटा आप इस तरह ऐड कर सकते हो और राइट की तरह इसको कांस्टेंट रख सकते हो। ऐसा ही सेम अगर आप चाहते हो कि ये लेफ्ट की तरह ये जो कैंडल आपको दिखाई दे रहा है ये कांस्टेंट रहे और ये साइड अंदर चला जाए, तो उसके लिए आप यहाँ पे क्लिक करोगे और ये साइड ऐसा करोगे तो आप देख सकते हो ये कांस्टेंट है और ये जूम हो रहा है। इस तरह आप आगे पीछे कर सकते हो डेटा को। फिर यहाँ पे क्लिक करोगे तो व्यू ऑल, मतलब अभी वन डे का कैंडल सेलेक्ट किया हुआ है तो वन डे का कैंडल में जितना भी डेटा आपको दिखाया जा सकता है इस ए, मतलब इंटरैक्टिव चार्ट के ऊपर सभी डेटा आपको सामने आ जाएगा। जैसे मैं इसको क्लिक कर देता हूँ तो वन डे का कैंडल में जितना डेटा दिखाया जा सकता है वो सभी सामने आ चुका है। फिर नॉर्मल यहाँ पे आओगे तो डिफॉल्ट जूम जो नॉर्मल था वहीं पे आ जाएगा, जैसे आप देख सकते हो वहीं पे आ चुका है।
तो ये तो इस इंटरैक्टिव चार्ट के ऊपर और कुछ ज़्यादा बताने का है नहीं, तो जितना भी यूज़ किया जाता है मैं आप यहाँ पे सब आपको बता दिया हो। आप अगर पर्सनली मुझसे पूछोगे कि आप कौन सा चार्ट यूज़ करते हो तो मैं स्ट्रीमिंग चार्ट ही यूज़ करता हूँ, क्योंकि मैंने इंटरैक्टिव चार्ट और स्ट्रीमिंग चार्ट दोनों चार्ट को यूज़ किया हुआ हूँ। तो मुझे स्ट्रीमिंग चार्ट ज़्यादा अच्छा लगा, उसमें ज़्यादा फीचर्स है और बहुत ईजी है उसको यूज़ करना, और उसमें जो फीचर्स है वो स्ट्रीमिंग चार्ट में भी बहुत ज़्यादा है इंटरैक्टिव चार्ट से चार्ट से। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा, आप अगर इन्वेस्ट डॉट कॉम के ऊपर चार्ट को यूज़ करते हो तो स्ट्रीमिंग चार्ट को यूज़ कीजिए। फिर आपके ऊपर आपको अगर इंटरैक्टिव चार्ट अच्छा लगता है तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हो। और इंटरैक्टिव चार्ट को यूज़ करने का और एक फ़ायदा है कि ये ट्रेडिंग व्यू का चार्ट है, और ज़ेरोधा के पास आप, आपका अगर अकाउंट है तो ज़ेरोधा का जो चार्ट है वो भी ट्रेडिंग व्यू का चार्ट। तो आप अगर स्ट्रीमिंग चार्ट को इन्वेस्टमेंट के ऊपर यूज़ करते हो तो उसका जो भी यूज़ है वो सेम तरह का यूज़ आप ज़ेरोधा में भी यूज़ कर सकते हो, तो आपको ईजी हो जाएगा दोनों चार्ट को ऑपरेट करने में। तो इस वीडियो के यहीं पे ख़त्म करते हैं, और वीडियो के साथ साथ ये जो इन्वेस्टर के ऊपर पूरा सीरीज चल रहा था उसको भी यहीं पे ख़त्म करते हैं। आपको अगर किसी भी टॉपिक के ऊपर क्वेश्चन है तो आप किसी भी वीडियो का कमेंट सेक्शन में जाके उस क्वेश्चन को पूछ सकते हो। और आपको अगर किसी भी दूसरा टॉपिक को, जैसे मैंने इस पूरा सीरीज में कवर नहीं किया हो तो उस टॉपिक के बारे में जानना चाहते हो तो, तो भी आप वीडियो किसी भी वीडियो का कमेंट सेक्शन में जाके पूछ सकते हो, तो हम जरूर उस टॉपिक के ऊपर वीडियो बना के अपलोड करेंगे। And thanks for watching this video.